पूरे वर्ड में भूतान एक ऐसा देश है जहां पे एक भी ट्राफिक लाइट या ट्राफिक सिगनल है ही नहीं क्योंकि वहां के लोग एकदम स्लो ड्राइव करते हैं इसलिए वहां पे ना तो ट्राफिक लाइट के जरूरत परते हैं और ना ही ट्राफिक सिगनल की और वैसे भी ये देश गरीब भी है नमबर दो यूट्यूब पे हर एक मिनिट पे एक हाजार वीडियो अपलोड हो रहे है यानि हर एक गंटे पे साथ हजार वीडियो अपलोड हो रहे है और 24 गंटे में 1,44,44,000 वीडियो अप्लोड हो रहे है कितना बड़ा सर्वर होगा यूट्यूब का गजब का फैक्ट है यह नमबर 3 मलेशिया कंट्री में लोग अपने लाइफ पार्टनर को एक टैक्स मेसेज करके भी डाइवोस दे सकते है वहाँ पे ऐसा कानून बनाया गया है कि वहाँ पे लोगों को डाइवोस देने के लिए कोई पेपर प्रोसेस नहीं करने पड़ती अपने लाइफ पार्टनर को कैसे मेस कर दो और डाइवोस हो जाता है और वो वहाँ पे लीगल है नमबर चार आज कल की ओनलाइन पॉपिलर गेम पब जी इस गेम को नेपार और इराब कंट्री में बैन कर दिया है इस गेम को चाइना में भी बैन कर दिया है लेकिन उन लोगों ने कोई ओफिशियल एनाउस्मेंट नहीं किया यहाँ पे बैन करने का एक ही कारण था कि वहाँ के टीनजरों को बहुत सा इस गेम का एडिक्शन लग गया था इसलिए इस गेम को बैन करना पड़ा नमबर पांच आप अपने पीसी लिप्टॉप या मॉबाइल पे सी ओ एन नाम का फोल्डर नहीं बना सकते हैं कोई भी फाइल या फोल्डर का नेम सी ओ एन रखोगे तो वह फाइल या फोल्डर सेव ही नहीं होगा यह एक सिस्टम ग्लीच है उसकी वज़े से सी ओ एन नाम की फाइल या फोल्डर क्रियेट ही नहीं होता आप एक बार एक फोल्डर बना के चेक कर लिजे C-O-N नाम का फोल्डर नहीं बनेगा और कोई भी चीज का नाम C-O-N नहीं रख पाओ गया Yes, C-O-N नमबर छे चाइना कंट्री किसी भी चीज को कौपी कर लेता है अब तो चाइना ने हद कर दी मून को भी कौपी कर लिया चाइना कंट्री ने एक आर्टिफिश्यल मून बनाया है और चाइना के उपर लगाया है ताकि वहां की इलेट्रिसिटी बच सके और वहां की स्ट्रीट लाइट कम से कम यूज हो सके इसलिए इलेट्रिसिटी सेव करने के लिए उन लोगों ने एक आर्टिफिश्यल मून बनाया है और वहां पे उपर रख दिया है चाइना के नमबर साथ वर्ड का फास्टेस मोटर बाइक डोज टॉमाहॉक इस बाइक की स्पीड कैपिबिलिटी 420 किलोमेटर पर हवर्स की है और इस बाइक की प्राइज है 4 करोर रुपीज नमबर आठ वर्ड में जब सिम कार्ड लॉंच हुआ 1991 में तो वह एक क्रेडिट कार्ड जितना बड़ा सिम था और उसके बाद ये सिम आया उसके बाद माई करो उसके बाद नैनो सिम और आज ई सिम आ गए आइफॉन में फिजिकल सिम की कोई रिक्वार्मेंट ही नहीं है इसलिए ई सिम का उप्योग किया जाता है नमबर नौ ये खजुराहो टेंपल है और ये टेंपल मध्य प्रदेश के चत्तरपुर डिस्ट्रिक में आया हुआ है पता नहीं इस टेंपल को ऐसा क्यों बनाया गया है इसके पीछे भी कुछ लॉजिक है लेकिन मुझे नहीं पता नमबर दस ये देखो इसका नाम शलग है और इसको चार नोज होते है सूंगने के लिए जो नाक होता है न वो उसको चार होते है और ये जीव ज्यादा तर फार्म या फिर गार्डन में देखना को मिलते है और ये जीव सभी वेजीटेबल के ऐसे डेमेज करता है और ये जीव टमेटो और कैबेज को ज्यादा डेमेज करता है थैंक्स फॉर वोचिंग इस वीडियो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले गुडबाई धनिवाद